Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और इस वीडियो में फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे Abhyuday free coaching योजना के बारे में जो कि उत्तर प्रदेश में चलाई जा रही है। और इस coaching में जो है आपको free पढ़ाई भी होगा, जिसमें UPSC, NEET, JEE, CDS, IIT, इसके अलावा जो भी कॉम्पिटिटिव exam होंगे उसके बारे में free ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लास कराई जाएगी। और आपको जो यहाँ पर दिया जाएगा दस लाख टैबलेट भी जो है दिया जाएगा जो एग्ज़ाम क्वालिफाई होता है। तो इसके बारे में हम पूरा डिटेल से डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो जो है आप पूरा देखिएगा, क्योंकि आप जब पूरा नहीं देखेंगे तो आधा देखेंगे तो आपको कन्फ्यूजन रहेगा। और यदि आपको समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा, उसके थ्रू आप पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज जो है वो है छः मार्च, और छः मार्च को जो है जो कोई भी UPSC की प्रिपरेशन करता हो, UPSC की प्रिपरेशन करता है, उसका एग्ज़ाम जो है आज होगा और इसका टाइमिंग होगा दो से तीन पीएम। एग्ज़ाम कैसे दें, एग्ज़ाम सिलेबस पैटर्न और पाठ्यक्रम क्या होगा और किस प्रकार से एग्ज़ाम होगा उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और टाइमिंग क्या होगी, कितने टाइम तक जो है एग्ज़ाम होगा, कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। और ये भी डिस्कशन करेंगे कि यूपी पीसीएस और यूपी एसएससी पीईटी जो है उसका, और सीटेट, टेट और इसके अलावा जो भी कॉम्पिटिटिव exam है इसके एग्ज़ाम जो हैं वो कब होंगे उसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो यूपी Abhyuday योजना के तहत जो free coaching के लिए एग्ज़ाम होने वाला है, पाँच मार्च को जो है कल कल जो है एग्ज़ाम हो गया है। और उसमें हुआ था नीट, नीट वालों का हुआ था और जेई वालों का हुआ था और एनडीए प्लस सीडीएस, इन लोगों का जो है पाँच मार्च को कल ही एग्ज़ाम हो गया है। लेकिन आज छः मार्च को जो है किसका एग्ज़ाम होगा उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे, यहाँ पर जो दिया हुआ है कि दस लाख फ्री टैबलेट, तो जो, हाँ, तो जो भी एग्ज़ाम क्वालिफाइड होगा उसको जो है दस लाख बच्चों को जो है फ्री टैबलेट जो है वो दिया जाएगा। और फिर ये जो परीक्षा है ये आज होगी, UPSC वालों की परीक्षा जो है आज होगी दो से तीन बजे तक। और फिर परीक्षा पैटर्न की बात करें तो परीक्षा पैटर्न जो है आपकी यदि UPSC की परीक्षा के लिए हो रहा है तो आपका लेवल भी जो है UPSC का होगा। और इसमें जो है current affair, GK, GS, math, reasoning और इसके अलावा जो कोई भी UPSC पैटर्न में जो भी सिलेबस है उसके बारे में डिस्कशन, उसके बारे में पूछा जाएगा। लेकिन ध्यान रहे ये जो पूछा जाएगा ट्वेल्थ से जो है ग्रेजुएशन लेवल तक, इसका जो लेवल होगा वो ट्वेल्थ, ट्वेल्थ से ग्रेजुएशन लेवल का होगा, ऐसा नहीं है कि UPSC लेवल का होगा। तो यहाँ पर जो है इसका परीक्षा पैटर्न जो होगा वो होगा ट्वेल्थ से ग्रेजुएशन लेवल का। यदि हम बात करें यही परीक्षा जो है ऑनलाइन होगी कि ऑफलाइन, तो ये जो आज की परीक्षा है छः मार्च को जो परीक्षा हो रही है, ये परीक्षा आपकी होगी ऑनलाइन।
ये परीक्षा होगी आपकी ऑनलाइन, क्योंकि ऑफलाइन के लिए कोई ऐसा नहीं, और ऐसा नहीं है कि जो कोई भी इसमें abhyuday में रजिस्ट्रेशन किया है उसको कोई मैसेज या फिर कुछ आएगा, ऐसा नहीं। पहले ही न्यूज़पेपर में दे दिया था कि छः मार्च को जो है UPSC की परीक्षा दो से तीन बजे तक होगी, क्योंकि कल भी जो है, कल जो है नीट की परीक्षा, जेई, आईआईटी और सीडीएस और एनडीएस, एनडीए वालों की जो है कल परीक्षा हो गई है और आज जो है UPSC वालों की परीक्षा होगी। अब फिर यहाँ पर है कि कहाँ पर परीक्षा दें, तो परीक्षा आपको कहीं पर नहीं जाना दें, जाने के लिए नहीं जाना है, आपको परीक्षा देना है ऑनलाइन। और ऑनलाइन जो है आप अपने ही मोबाइल फ़ोन में जो है या फिर लैपटॉप में या फिर जो भी टैबलेट हो, आप जिस माध्यम से मतलब ऑनलाइन जुड़े हुए हैं वहाँ से जो है आप ऑनलाइन परीक्षा आसानी से दे सकते हैं। फिर आगे यदि हम बात करें कि पाठ्यक्रम, तो पाठ्यक्रम हमने ऊपर ही बता दिया था कि पाठ्यक्रम जो है UPSC लेवल का होगा और इसमें जो है आपका लेवल होगा ट्वेल्थ से ग्रेजुएशन तक, ट्वेल्थ से लेकर ग्रेजुएशन तक होगा ये आपका पाठ्यक्रम। बाकी सारे प्रश्न जो है वो देंगे। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि माइनस मार्किंग रहेगा कि नहीं रहेगा, तो इसमें ये जो एग्ज़ाम हो रहा है ये सिर्फ आपको coaching में जो है एंट्रेंस के लिए दिया जा रहा है, तो इसमें अभी जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग जो है ऐसा नहीं है। अब नीट और जेई वालों में कोई नहीं था और इसके पहले भी जो दस, दस फरवरी को एग्ज़ाम लिया गया था उसमें भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं था। तो यहाँ पर कंफर्म है कि नेगेटिव मार्किंग जो है आपके इस एग्ज़ाम में नहीं रहेगा। और यदि हम समय की बात करें, टाइम जो है वो कब होगा, तो आज, आज जो है वो है छः मार्च। छः मार्च जो है, छः मार्च को जो है आपका एग्ज़ाम होगा और इसकी टाइमिंग रहेगी दो से तीन पी एम, अर्थात दो से तीन पी एम, अर्थात ये जो परीक्षाएँ हैं वो एक घंटे चलेंगी। और ध्यान रहे कि जैसे जो कोई भी परीक्षा बाद में स्टार्ट करता है तो उसका स्टार्ट तो हो जाएगा, लेकिन वो जो क्वेश्चन है आपको नहीं मिल पाएगा। और जैसे कोई बीच में ही परीक्षा छोड़ देता है तो उसका परीक्षा जो है वहीं पर समाप्त हो जाएगा, या फिर जो यदि टाइमिंग रहेगी तो और क्वेश्चन मिलेगा, लेकिन यदि तीन बज जाएगा तो तीन बजे आपका पूरा परीक्षा जो है समाप्त रहेगा। तो ध्यान रहे आपका जो नेटवर्क है, नेटवर्क है या फिर वाईफाई है जिससे भी आप कनेक्ट करके परीक्षा दे रहे हैं वो आपका अच्छा हो, और मोबाइल फ़ोन जो है वो अच्छे तरीके से फुल जो है चार्ज हो और अच्छे तरीके से हैंग भी ना करे, क्योंकि इतना लोड हो जा रहा है कि मोबाइल जो है हैंग करने लग रही है। तो ध्यान रहे इन सब चीज़ों का परीक्षा देने से पहले, अर्थात आज जो है दो से तीन बजे परीक्षा होगा, उससे पहले जो है आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान होना चाहिए कि कैसे कैसे क्या करना है। और फिर यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन है, सब क्योंकि सब चाह रहा है, सबकी यही चाहत है कि इसमें जो है मेरा हो जाए, क्योंकि आप जो है इसमें आपको free coaching भी दिया जा रहा है आपके ही शहर में, आपसे घर से जितना भी दूर हो, और इसके साथ साथ आपको टैबलेट मिल रहा है।
टैबलेट मिल रहा है। तो सब कुछ सोच रहा है कि यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन बन रहा है कि क्या मेरी जगह पर दूसरा कोई परीक्षा दे सकता है कि नहीं। तो देखिए इसमें जो परीक्षा है वो हो रहा है ऑनलाइन, और ऑनलाइन में कोई भी परीक्षा दे दे, ऑनलाइन परीक्षा में कोई भी परीक्षा दे दे, एक किसी को नहीं पता है कि कौन परीक्षा दे रहा है कि नहीं दे रहा है, लेकिन जो फॉर्म भरते समय जिसका नाम रहेगा उसी का जो है ये होगा। तो यहाँ पर ध्यान रहे कि कोई भी परीक्षा तो देने के लिए दे सकता है, लेकिन जिसका नाम रहेगा उसी को होगा। और यदि हम यहाँ पर बात करें कि जो यहाँ पर दिया हुआ है कि यूपी पीसीएस और यूपी एसएससी, जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग होता है, और यूपी पीसीएस और सीटेट और एसएससी और इसके अलावा बैंक रेलवे जो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, इसके एग्ज़ाम जो है वो कब होंगे। तो फ्रेंड्स हम बता दें यहाँ पर जो एग्ज़ाम हो रहा है वो पहले चरण में हुआ था नीट का, सीडीएस का, और सीडीएस के बाद हुआ था जेई का, फिर आईआईटी का, और फिर जो होता है मतलब ये जो एग्ज़ाम हुआ था ये हुआ था कल, अर्थात पाँच मार्च को जो है ये एग्ज़ाम हो गया है। पाँच मार्च को जो है ये एग्ज़ाम हो गया है। और यदि हम आज बात करें छः मार्च की, तो छः मार्च का जो है आपका UPSC का एग्ज़ाम है, लेकिन आपका जो ये UPSC है इसमें ही ये सारे एग्ज़ाम जो हैं UP PCS, UP SSC, CTET, SSC जो है इन सारे एग्ज़ाम को जो है कवर करना है। तो जो कोई भी UP PCS, UP SSC, CET, SSC bank railway या फिर इसके अलावा जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उसका जो भी कोई भी एग्ज़ाम देना चाहता है तो वो आज ही दे दे जाके UPSC के पोर्शन में। ऐसा नहीं है आप यहाँ पर ये संदेह ना पाले रहें कि एसएससी का भी, अरे यूपीएसएससी का बाद में होगा, सीटेट का बाद में होगा और एसएससी या फिर एस टेट का एस टेट नहीं होगा कि इसमें यूपी टेट होगा, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश का है तो यूपी टेट होगा, तो इसका एग्ज़ाम बाद में होगा तो हम देंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं है। आज जो है एग्ज़ाम आपको देना है, नहीं तो ये जो है एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा और आप नहीं दे पाएंगे। आप सोचते ही रह जाएंगे कि सी टेट और एसएससी और UPSSC, UPPCS और यूपी टेट का भी एग्ज़ाम होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कंफर्म है कि आज जो है लास्ट डेट है, तो आप सभी लोग छः मार्च जो है आज है, दो से तीन पीएम जो एग्ज़ाम होने वाला है। और जो कोई भी उत्तर प्रदेश राज्य की सभी परीक्षाएं जिसमें यूपी यूपीएसएससी में सब आ जाएगा, सीटेट, एसएससी और यूपी टीईटी, और इसके अलावा यूपी पीसीएस का जो एग्ज़ाम है वो आज जाके दे सकता है, और टाइमिंग रहेगा दो से तीन पीएम। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि आपको किस प्रकार से एग्ज़ाम देना है, ये भी सबसे बड़ी ज़रूरी है। फिर यदि हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो है ये है सत्ताईस तारीख से पहले का न्यूज़पेपर, अर्थात सत्ताईस फरवरी जो था उससे पहले का न्यूज़पेपर। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि मुफ्त टैबलेट के लिए देनी होगी परीक्षा। तो मुफ्त यदि आपको टैबलेट लेना है तो उसके लिए आपको देनी होगी परीक्षा। और यहाँ पर जो है पूरा उसके बारे में लिखा हुआ है किस तरीके से क्या होगा। फिर यदि हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दिया हुआ है कि पाँच मार्च को दोपहर दो बजे से तीन बजे तक जेई की होगी, नीट की होगी।
और ये जो दिया है पाँच मार्च को। यदि हम सिविल सर्विसेज की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है छः मार्च को। छः मार्च को जो है दोपहर दो से दोपहर तीन बजे तक। तो यहाँ पर जो दिया है दोपहर दो से तीन बजे तक। अब आप ये मत सोचिएगा कि मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है तो हम एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं। आप जाकर अपने लॉग आईडी पे जो है लॉगिन करिए और फिर पासवर्ड में मोबाइल नंबर डालिए, फिर उसके बाद जो है आप जो है एक पासवर्ड क्रिएट करिए। पासवर्ड जो है आप क्रिएट करिए, उसके बाद ही आप जो है एग्ज़ाम दे पाएंगे, नहीं तो नहीं दे पाएंगे। और ये जो है तुरंत करिए, क्योंकि जब एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा उस समय आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे तो नहीं होगा। तो आप जाकर लॉगिन करके आप चेक कर लीजिए, आपके पास कोई ओटीपी मैसेज कुछ नहीं है, उसके बावजूद भी आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। आप जो है इसमें से या फिर ओटीपी इसके चक्कर मत पड़िए, आप जाकर सीधे डायरेक्ट जो है लॉगिन करिए, क्योंकि बहुत लोगों का नहीं आया है लेकिन लॉगिन करने पे हो जा रहा है और उन लोगों ने एग्ज़ाम जो है दे भी दिया है। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि किस प्रकार से जो है आपको देना है। तो आप सबसे पहले आप जाएंगे, आपको क्रोमो पे सर्च करना है W W W dot Abhyuday Abhyuday dot U P dot N I C dot in. जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको इस प्रकार से लोगो मिलेगा। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपको ये देखिए, कल पाँच मार्च था तो कल पाँच मार्च को जो है एग्ज़ाम हो गया है। तो यहाँ पर जैसे ही आपका एग्ज़ाम का टाइमिंग होगा दो से तीन पी एम, ऐसा पोर्शन आ जाएगा और इसमें लिखा रहेगा नीट की साक्षात परीक्षा देने के लिए अपने अकाउंट में लॉगिन व डैशबोर्ड पर परीक्षा के लिए लिंक जो है उसको क्लिक करें। तो जैसे ही आप लिंक क्लिक करेंगे वैसे ही आपका परीक्षा टाइमिंग दो से तीन पीएम से स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रहे कि आप वहाँ जाएंगे कैसे, क्योंकि आप इतना सिर्फ Abhyuday dot U P dot N I C dot in डाल देंगे तो डायरेक्ट आप नहीं जा सकते। आपको जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, जब शुरू में Abhyuday dot U P dot N I C dot in डालेंगे तो इस तरीके का पोर्शन आएगा। फिर इस पर आप क्लिक करेंगे तो ऐसा आएगा, ऐसा आएगा। तो आपको जाना है यहाँ पे, ये जो लिखा हुआ है login as user, login as user, इस पर जैसे ही आप क्रिएट करेंगे आपको दिया रहेगा यूज़र नेम, यूज़र नेम लिखने के लिए। तो ध्यान रहे आपको यूज़र नेम में जो है आपका यूज़र नेम नहीं बना है तो आप वहाँ पर डालेंगे Gmail ID, Gmail ID और फिर पासवर्ड में आपको पासवर्ड आप नहीं बना है तो आपको डालना है मोबाइल नंबर। फिर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, खोलेंगे तो आपको एक देगा क्रिएट पासवर्ड करने के लिए छः अंक का। आप वहाँ से क्रिएट पासवर्ड करेंगे और वहाँ पे ध्यान रहे कि आपको देगा रोल नंबर लिखने के लिए। आगे हम यहाँ पर देखेंगे आपको देगा रोल नंबर लिखने के लिए। तो आपको रोल नंबर जो है, आपको ये जो एग्ज़ाम हो रहा है इसका रोल नंबर के लिए नहीं परेशान होना है, आपको डालना है ग्रेजुएशन का रोल नंबर।
आपको डालना है ग्रेजुएशन का रोल नंबर या फिर जो जो कोई भी आपका लास्ट जो है एजुकेशन होगा उसका, या फिर आप एम ए किए होंगे तो आपको एम ए का रोल नंबर डालना है। आप जो वहाँ पर ऊपर फॉर्म में भरे होंगे आपका हायर एजुकेशन में, उसके हिसाब से उसका आपको रोल नंबर डालना है। फिर जैसे आप रोल नंबर डालेंगे इस तरीके से पोर्शन आएगा और ऊपर यहाँ जो टैब में दिया रहेगा कि आज जो है UPSC की परीक्षा देने के लिए आप इस जो है डैशबोर्ड पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जो है दो से तीन पीएम पर आपका परीक्षा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और आप आसानी से दे सकते हैं। परीक्षा देने के बाद जो है आपका दो से तीन दिनों में जो है वो रिजल्ट आ जाएगा। दो से तीन दिनों में आपका रिजल्ट आ जाएगा और यदि उसमें आपका चयन होगा तो उन लोग बुलाएंगे वेरिफिकेशन के लिए। फिर वेरिफिकेशन होने के बाद जो है आपको ऑफलाइन के लिए बुला दिया जाएगा और उसके बाद जो है गवर्नमेंट आपको कुछ दिन के बाद, अभी तो उन्होंने घोषणा किया है लेकिन जब उन्होंने दे फिर जो है दस लाख बच्चों को जो है वो टैबलेट देगी। तो ये था आज के लिए। और फिर तो फ्रेंड्स ये था आज के लिए। यदि आपको कोई भी इसको करने के बाद भी यदि आपका लॉगिन या फिर नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो भी हमारे तरफ से हेल्प होगा वो हम आपको कर देंगे। Six three nine four nine five eight four zero three. तो आज के लिए बस इतना ही। यदि और कोई इससे रिलेटिव आपको क्यूरी हो या फिर पूछना चाहते हो तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you. आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening and good bless you all. Thank you.